We all want to achieve acne-free, clear, glowing and healthy skin तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप आशीव कर सकते हो बहुत ही इजिली इंडियन ग्लास स्केन और इसमें मैक्सिमम स्टेप्स हम यूज करने वाले हैं होमेट चीजों के तो सभी एज और जैंडर के लोग इस रूटीन को फॉल्व कर सकते हैं और इसके एक ही यूज से आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे वीडियो को एंड तक जरूर देखना जिससे कि आप पूरे रूटीन को अच्छे से इंप्लिमेंट कर सको फेस बशुष मैंने औरेडी कर लिया है मैं दिन में सिर्फ पानी से ही अपने फेस को क्लीन करती ह हूँ और अब मैं नेक्स स्टेप में यूज करने वाली हूँ माइसल एर वाटर इसको यूज करने से मेरी स्किन में जितने भी पूर्स हैं बहुत ही अच्छे सी क्लियर हो जाएंगे अगर आपको ब्लेक एड, वाइट एड और क्लोग पोर्स की प्रॉबलम है तो आपको ये स्टैप फॉलो करना ही है बिकेस स्पेशली समर्स में हमें बहुत ही स्वेट हो जाता है इसके बाद मैं यूज करूँगी रॉव मिल्क आज अ क्लेंजर इट इस नौन फोर इट्स जेंटल येट एफेक्टिव क्लेंजिंग प्रॉपर्टीज और इससे फेस को क्लीन करने के बाद फेस बहुत ही रदा सॉफ्ट और सपल हो जाता है रॉव मिल्क में लक्टिक आसिड प्रेजंट होता है जो हमारे पॉर्स को जेंटल एक्सफॉलिएट करता है जितनी भी इंप्यूर्टीज डर्ट और डेट स्किन सेल्स होती है उन सभी को ये बहुत ही अच्छे से रिमूव कर देता है और अगर आप अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन रखोगे तो आपके स्किन में इसी स्टेप से जो मैक्सिम्म स्किन का नसरन है वो सॉल्व हो जाएंगे फेस से सारे डर्ट और इंपॉर्टीज को रिमूव करने के वाद मैं करूंगी स्टीमिंग इस से हमारे जो पूर्स है वो उपन अप हो जाते हैं और अभी हमने जो स्टेप किया है उससे हमने अपनी स्किन की अपर लेर यह उसको खीलीinha करने के लिए हम सब से पहले अपने पूर्स को उपन अप करेंगे for this step आप यूज कर सकते हैं face steamer या फिर अगर आपके पास वो नहीं है तो आप यूज कर सकते हो मेरी same technique इसके लिए आपको पानी को गरम करना है और किसी भी cloth को dip करके अपने face पे लगाना है इसको आपको 5-10 मिनट तक follow करना है इससे आपके face पे जितने भी force है वो open up हो जाएंगे cleansing and steaming के बाद हम करेंगे face को scrub now I know बहुत लग बोलेंगे कि dermatologist ये बिल्कुल भी recommend नहीं करते हैं बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है dermatologist ये recommend करते हैं कि आप अपने skin के according मन्त में या week में एक बार ये step फॉलो कर सकते हो बट कैसे आप उस चीज को use कर रहे हो वो बहुत ही जादा important है आप बहुत हार्श लिए अपने skin को rub या massage करोगे किसी भी product से तो वो आपको damage करेगा ही तो problem scrub करने में नहीं है आप उसको कैसे अपने face पे apply कर रहे हो उसमें है इस face scrub में मैंने कोई भी harsh ingredient add नहीं किया है जो हमारी skin को damage करें इसको prepare करने के लिए मैंने add किया है instant coffee उसमें मैंने add किया है honey and olive oil instant coffee मैंने इसलिए add किया है because यह बहुत ही जल्दी dissolve हो जाती है यह बिल्कुल भी harsh नहीं होती है हमारी skin के लिए यह तीनों ही ingredient बहुत ही gentle है यह pores के अंदर से जितनी भी dirt, oil and impurities है उनको remove कर देगा sensitive skin के लिए मैं recommend करूंगी कि आप steaming and exfoliation को month में सिर्फ एक ही बार करो और normal skin type वाले आप week में इस routine को एक बर follow कर सकते हो अब हमारी skin अंदर और बाहर दोनों साइट से clean हो गई है तो अब हम apply करेंगे मेरा favorite face pack जिसको use करने से आपके skin में जितनी भी tanning, pigmentation, dark spot, uneven skin tour और उसी के साथ में जो acne है उसी के साथ में tanning, dark spot, pigmentation इन सभी skin concern को वो क्योर करता है second ingredient जो मैंने add किया है वो है turmeric which has an anti-inflammatory properties जो acne को क्योर करता है और skin को soothe करने में help करता है and the last one is curd which is my favorite ingredient खाने में भी और लगाने में भी curd जितना घटा होगा उता ही effective होगा हमारी skin के लिए curd में भी lactic acid होता है और ये भी हमारी skin को hydrate and nourish करने में help करेगा इसको मैं 10-15 मिनट तक अपने face पे रहने दूँगी and then normal phani से wash कर लूँगी for the next step मैं करूँगी face icing and again अगर आपकी skin sensitive है तो मैं please आपको recommend करूँगी कि ice cube को आप किसी भी cloth में रैप करके then face पे apply करो face pack के बाद इसको लगाने से face pack का जो effective नैस है वो और जादा increase हो जाएगा because icing करने से हमारे pores है वो वापे श्रिंक हो जाएगे और face pack का जो effectiveness है वो हमारे skin में जादा time तक रहेगा जिससे कि ये हमारे face के लिए बहुत जादा beneficial होगा and with that icing करने से blood circulation increase होता है और उसी के साथ में इसमें anti-aging properties भी होती है और आप चाहो तो इस routine को रोज भी follow कर सकते हो मैं icing को जादे तर morning में prefer करती हूँ because ये face को deep puff करने में भी help करता है now glass skin achieve करने के लिए हमें अपने eyes and lip area को ignore नहीं करना चाहिए इसके लिए मैं अब करूंगी lip scrub इसको करने से हमारे lips पे जितने भी dead skin cells है वो remove हो जाएगी और scrub करने से blood circulation भी increase होता है तो ये step करने से हमारे lips naturally pink and soft हो जाएंगे जिनको भी pigmented lips का problem मैं मैं उनको recommend करूंगी कि आप ये step week में जरूर से follow करो इससे आपको बहुत ही अच्छे results मिलेंगे इसके लिए मैंने जो scrub यूज किया है वो है bellavita का lip scrub मैं साभी product के link आपको description and pin comment में provide कर दूंगी next for my eyes मैं यूज करूंगी eye cream मेरा screen time बहुत जादा है तो इसलिए मुझे बहुत पार dark circles का problem हो जाता है इसलिए मैं यूज कर रही हूँ derma cookie under eye cream इसको लगाकर मैं अच्छे से massage करूंगी so that यह मेरी skin में अच्छे से absorb हो जाए उसके बाद मैं apply करूंगी toner this is my all time favorite because ये glass skin को करके रखता है जिससे हमारे face है वो throughout the day glowing and hydrated लगता है और यह help करेगा कि आपकी जो skin है वो transform हो जाए glass skin में उसके बाद मैं यूज करूंगी serum now serum आपको अपनी skin concern के according ही चूज करना है जैसे अगर आपके skin oily and acne prone है तो आप salicylic acid यूज करोगे dark spot and pigmentation के लिए vitamin C serum and अगर आपके dull fullness and dryness है तो आप hyaluronic acid यूज कर सकते हो as of now में यूज करी हूँ प्लम गुड़निस का niacinamide and rice extract serum इस serum को मैं डाम स्किन में अपलाई करती हूँ जिससे मेरे skin है वो बहुती रादा glowing रहती है next में यूज करूंगी sunscreen अगर आप last step sunscreen नहीं अपलाई करोगे दन इस्ते पहले चाहे कितने भी steps का skincare routine follow करो last में आपको sunscreen लगानी ही है इस step को बिल्किल भी skip नहीं करना है इन सभी steps को follow करने से आपकी skin है वो heal भी रहेगी and उसे के साथ में ये protected भी रहेगी and overall आप अचीव कर पाओगे healthy and glowing skin आज का वीडियो अगर आपको helpful लगा हो तो please like this video and subscribe to my channel और मैं आ next video में